प्यारे साथियों, आज का हमारा विशय है खादे संसाधनों में सुधार, जिसमें से हम फसल उत्पादन में उन्नती के बारे में चर्चा करेंगे सभी जीवधारियों को भोजन की आविशक्ता होती है भोजन से हमें प्रोटीन, कार्बोहाइडरेट, वसा, विटामिन तथा खनिजलवन प्राप्त होते हैं हमें इन सभी तत्वों की आविशक्ता हमारी वृध्धी, विकास तथा स्वास्ते के लिए होती है पौधे तथा जन्तु, दोनों ही हमारे भोजन के मुख्य स्रोत है अधिकांश भोजपदार्थ हमें क्रिशी तथा पशुपालन से प्राप्त होते हैं हमारे देश की जनसंख्या तक्रीबन सवा करोड से भी अधिक है फसलों तथा पशुधन की शम्ता को बढ़ाना अत्यन्त आवश्यक है हरित क्रांती यानि ग्रीन रेविलूशन द्वारा फसलों तथा श्वेत क्रांती यानि वाइट रेविलूशन द्वारा दुग्द उत्पादन को बढ़ाया गया है इन क्रांतियों की प्रक्रिया में हमारी प्राकृतिक संपदा का बहुत अधिक उप्योग हुआ है इसके परिराम स्वरूप हमारी प्राकृतिक संपदा को हानी होने के अफसर बढ़ गए है जिससे प्राकृतिक संतुलन बिगड़ने का खत्रा भी बढ़ गया है अता ये बहुत महत्वपूर है कि फसल उत्पादन बढ़ाने के लिए हमें अधिक प्रयास करने चाहिए, पर्यावरन तथा पर्यावरन को संतुलित बनाये रखने वाले कारकों को हमें शती नहीं पहुचानी चाहिए इसलिए क्रिशी तथा पशुपालन के लिए संपूशणिये प्रणालियों को अपनाना आवश्यक है केवल फसल उत्पादन बढ़ाने तथा उन्हीं गोदामों में संचित करने से ही कुपोशन यानि मैलनूट्रिशन तथा भूग की समस्या का समाधान नहीं हो सकता लोगों को अनाच खरीदने के लिए धन की आवश्यक्ता भी होती है खादे सुरक्षा उसके उत्पादन तथा उपलब्दिता दोनों पर निर्भर करता है हमारे देश की अधिकांश जनसंख्या अपने जीवन यापन के लिए क्रिशी पर ही निर्भर करती है इसलिए क्रिशी छेत्र में लोगों को आए भी बढ़ानी चाहिए जिससे की भूग की समस्या का समाधान हो सके क्रिशी के अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए हमें वैज्ञानिक प्रबंधन प्रणालियों को अपनाना चाहिए संपूशणिय जीवन्यापन यानि सस्टेनेबल लाइफ स्टाइल के लिए मिश्रत खेती, अंतरा फसली करन तथा संगटित क्रिशी प्रणालियों अपनानी चाहिए उदारन के लिए पशुधन, मुर्गी पालन, मचली पालन, मधुमक्खी पालन, इत्यादी अब प्रश्न ये है कि हम फसल तथा पशुधन के उत्पादन को कैसे बढ़ाएं आईए अब हम बात करते हैं फसल उत्पादन में उन्नती के बारे में उर्जा की आवश्यक्ता के लिए अनाज जैसे गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा तथा ज्वार से हमें कार्भोहाइडरेट प्राप्त होता है दालें जैसे चना, मतर, उडद, मूंग, अरहर, मसूर से प्रोटीन प्राप्त होती है और तेल वाले बीजों जैसे सोया बीन, मूंगफली, तिल, अरंड, सर्सों, अलसी तथा सूरज मुखी से हमें आवश्यक वसा प्राप्त होती है सबजियां, मसाले तथा फलों से हमें विटामिन तथा खनिजलवन, कुछ मातरा में प्रोटीन, वसा तथा कार्बोहाइडरेट भी प्राप्त होते हैं चारा फसलें जैसे वर्सीम, जयी, अत्वा सुडान घास का उत्पादन पशुधन के चारे के रूप में किया जाता है विभिन फसलों के लिए विभिन जलवायू संबंधी परिस्थितियों, तापमान तथा दीप्तिकाल यानि फोटो पीरियट्स की आवशकता होती है पुषपन तथा वृद्धी सूरे प्रकाश पर निर्भर करती है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पौधे सूरे के प्रकाश में प्रकाश संचलेशन यानि फोटो सिंतेसिस द्वारा अपना भोजन बनाते हैं। कुछ ऐसी फसलें जिने हम वर्षा रितू में उगाते हैं खरीफ फसल कहलाती हैं। जो जून से आरंब होकर अक्तूबर मास तक होती हैं। तथा अलसी रभी फसले हैं भारत में सन 1952 से सन 2010 तक क्रिशी भूमे में 25 प्रतिशत की व्रिद्धी हुई है जबकि अन्न की पैदावार में चार गुना व्रिद्धी हुई है आईए हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि पैदावार में ये उन्नती कैसे हुई यदि हम क्रिशी में शामिल प्रणालियों के विशय में सोचें तो हम उनको तीन चरणों में बाट सकते हैं सबसे पहले है बीज का चुन्ना, दूसरा फसल की उचित देखभाल तथा तीसरा खेतों में उगी फसल की सुरक्षा तथा कटी हुई फसल को हानी से बचाना इस प्रकार फसल उत्पादन में सुधार की प्रक्रिया में प्रयोक्त गतिविदियों को निम्न प्रमुक वर्गों में हम बाट सकते हैं पहला है फसल की किस्मों में सुधार, दूसरा फसल उत्पादन प्रबंधन और तीसरा फसल सुरक्षा प्रबंधन सबसे पहले हम बात करेंगे फसल की किस्मों में सुधार के विशय में फसलों का उत्पादन अच्छा हो ये प्रियास फसलों की किस्मों के चैन पर निर्भर करता है फसल की किस्मों या प्रभेदों के लिए विबिन उपयोगी गुड़ों जैसे रोग प्रतिरोधक्षमता, उर्वरक के प्रति अनुरूपता या अडाप्टेबिलिटी, उत्पादन के गुर्वत्ता तथा उच उत्पादन का चैन प्रजनन द्वारा हम कर सकते हैं फसल की किस्मों में एक्षिक गुणों को संकरन द्वारा डाला जा सकता है संकरन विधी में विभिन अनुवान्शिक गुणों वाले पौधों में संकरन करवाया जाता है ये संकरन अंतरा किस्मिय यानि विभिन किस्मों में अंतरा स्पीशीज यानि एक ही जीनस की दो विभिन अत्वा अंतरा वन्शिय यानि विभिन जैनरा में हो सकता है फसल सुधार की दूसरी विधी है एक्षिक गुणों वाले जीन का डालना इसके परिराम सुरूप अनुवान्श की रूपांतरित फसल प्राप्त होती है नए प्रभेदों को अपनाने से पहले ये आवश्यक है कि फसल की किस्म विभिन परिस्थितियों में जो विभिन शेत्रों में भिन भिन होती है अच्छा उत्पादन दे सके किसानों को अच्छे गुणवत्ता वाले विशेश बीज उपलब्ध होने चाहिए अर्थात बीज उसी किस्म के होने चाहिए जो अनुकूल परिस्थिति में अंकुरित या जर्मिनेट हो सके क्रिशी प्रणालिया तथा फसल उत्पादन मौसम मिट्टी की गुडवत्ता तथा पानी की उपलब्धता पर निर्भर करते हैं चूंकि मौसम परिस्थितियां जैसे सूखा तथा बार का पूर्वानिमान कठिन होता है इसलिए ऐसी किसमे अधिक उपयोगी है जो विविद जलवायो परिस्थितियों में भी उख सके इसी प्रकार ऐसी किसमे बनाई गई है जो उच लवणिये मिट्टी में भी उख सके किसमों में सुधार के लिए कारक है उच उत्पादन जिसका अर्थ है प्रती एकर फसल की उत्पादक्ता बढ़ाना अगला कारक है उन्नत किस में यानि की फसल उत्पादन की गुडवत्ता, प्रतियेक फसल में दाल में प्रोटीन की गुडवत्ता, तिलहन में तेल की गुडवत्ता और फल तथा सबजियों का सनरक्षन बहुत महत्वपूर हैं इसके बाद अगला कारक है जैविक तथा अजैविक प्रति रोधकता, जैविक कारणों जैसे रोग, कीट तथा निमेटोड तथा अजैविक कारणों जैसे सूखा, छारकता, जलक्रान्ती, गर्मी, ठंड तथा पाला जैसे परिस्थितियां फसल उत्पादन को कम कर सकती हैं इन परिस्थितियों को सहन कर सकने वाली किसमें फसल उत्पादन में सुधार कर सकती हैं, इसके बाद अगला कारक है परिपक्वन काल में परिवर्तन, फसल को उगाने से लेकर कटाई तक कम से कम समय लगना आथिक दिर्ष्टी से अच्छा होता है, इससे किसान प्रतिवर् कटाई की प्रक्रिया को सरल बनाता है और कटाई के दोरान होने वाली फसल की हानी कम हो जाती है, अगला कारक है व्यापक अनुकूलता, व्यापक अनुकूलता वाली किसमों का विकास करना विभिन पर्यावर्णिये परिस्थितियों में फसल उत्पादन को स्थाई करने मे सहायक होता है एक ही किस्म को विभिन शेत्रों में विभिन जलवायों में उगाया जा सकता है अगला कारक है एक्षिक सश्य विज्ञान गुड यानि Desirable Agronomic Characteristics चारे वाली फसलों के लिए लंबी तथा सघन शाखाएं एक्षिक गुड हैं अनाच के लिए बौने पौधे उप्युक्त होते हैं ताकि इन फसलों को उगाने के लिए कम पोशकों की आवशकता हो इस प्रकार सस्य विज्ञान एग्रोनॉमी वाली किस्में अधिक उत्पादन प्राप्त करने में सहायक होती हैं अब हम बात करेंगे फसल उत्पादन प्रभंदन के बारे में अन्य क्रिशी प्रदान देशों के समान भारत में भी क्रिशी छोड़े छोटे खेतों से लेकर बहुत बड़े बड़े फार्मों तक में होती है इसलिए विभिन किसानों के पास भूमी, धन, सूचना तथा तकनीकी की उपलब्दता कम अत्वा अधिक हो सकती है संग्षिप्त में धन अत्वा आर्थिक परिस्थितियां किसान को विभिन क्रिशी प्रणालियों तथा क्रिशी तकनीकों को अपनाने में महत्वपूण भूमिका निभाते है योगदान, उच्चनिवेश तथा फसल उत्पादन में बहुत ही गहरा सह संबंध है इस प्रकार किसान की लागत, शम्ता, फसल, तंत्र तथा उत्पादन प्रणालियों को नरधारित करती है इसलिए उत्पादन प्रणालियों भी विभेनस्तर की हो सकती है बिना लागत उत्पादन, अल्प लागत उत्पादन तथा अधिक लागत उत्पादन प्रणालियों इन में सम्मिलित है अब हम बात करेंगे पोशक प्रबंधन के बारे में जैसे हमें अपने विकास के लिए, बृद्धी के लिए तथा स्वस्त रहने के लिए भोजन की आवशक्ता होती है वैसे ही पौधों को भी बृद्धी के लिए पोशक पदार्थों की आवशक्ता होती है पौधों को पोशक पदार्थ हवा, पानी तथा मिट्टी से प्राप्त होते हैं पौधों के लिए 16 पोशक पदार्थ आवश्यक हैं हवा से कार्बन तथा ओक्सीजन, पानी से हाइड्रोजन तथा ओक्सीजन एवं शेष तेरा पोशक पदार्द मिट्टी से प्राप्त होते हैं इन तेरा पोशकों में से छे की अधिक मात्रा चाहिए इसलिए इन्हें हम व्रिहत पोशक यानि Packro-Nutrients कहते हैं शेष साथ पोशकों की आवशकता कम मात्रा में होती है इसलिए इन्हे हम सोक्ष्म पोशक यानि micronutrients कहते हैं. Macronutrients या व्रिहत पोशक हैं Nitrogen, Phosphorus, Potassium, Calcium, Magnesium, Tathha Sulphur. Micronutrients यानि की सोक्ष्म पोशक हैं Iron, Magnes, Boron, Zinc, Copper, Molybdenum, Chlorine. इन पोशकों की कमी के कारण पोधों की शारिरिक प्रक्रियाओं सहित जनन, वृद्धी तथा रोगों के प्रती प्रवृत्ती पर भी प्रभाव पड़ता है. अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए मिट्टी में खाद तथा उर्वरक के रूप में इन पोशकों को मिलाना आवश्यक है. अब हम बात करेंगे खाद या मैन्योर की. खाद में कार्बनिक पदार्थों की मात्रा अधिक होती है तथा ये मिट्टी को अल्प मात्रा में पोशक प्रदान करते हैं. खाद को जन्तूओं के अप्षिष्ट तथा पौधों के कच्रे के अबघटन यानि डिकम्पोजीशन से तयार किया जाता है. खाद मिट्टी को पोशकों तथा कार्बनिक पदार्थों से परिपून करती है और मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाती है. खाद में कार्बनिक पदार्थों की अधिक मात्रा मिट्टी की सनरचना में सुधार करती है. इसके कारण रेतीली मिटी में पानी को रखने की शमता बढ़ जाती है पानी को रखने की शमता यानी water holding capacity चिकनी मिटी में कार्बनिक पदार्थों की अधिक मात्रा पानी को निकालने में सहायता करती है जिससे पानी एकत्रित नहीं होता खाद के बनाने में हम जैविक कच्रे का उपयोग करते हैं इससे और वरकों की अत्यादिक उपयोग की आवशकता नहीं होती तथा इस प्रकार से परियावरन सनरक्षर में सहयोग मिलता है खाद बनाने की प्रक्रिया में विभिन जैव पदार्थों के उपयोगों के आधार पर खाद को निम्न वर्गों में विभाजित किया जा सकता है पहला है कंपोस्ट तथा वर्मी कंपोस्ट, कंपोस्टी करन प्रक्रिया में क्रिशी अप्षिष्ट पदार्थ जैसे पशुधन तथा मलमुत्र, गोबर आधी, सबजी के छिलके एवं कच्रा, जानवरो द्वारा परित्यक्त चारे, घरेलू कच्रे, सीवेज कच्रे, फेके हुए खर्पतवार आधी को गहराई में विलगित यानि डिस्पोस्ट करते हैं, कंपोस्ट में कार्बनिक पदार्थ तथा पोशक बहुत अधिक मात्रा में होते हैं, कंपोस्ट को केच्वों द्वारा पौधों तथा जानवरों के अप्षिष्ट पदार्थों के शीक्त् निरस्ती करण यानि डी कंपोजीशन की प्रक्रियाद्वारा बनाया जाता है, इसे वर्मी कंपोस्ट कहते हैं, दूसरा प्रकार है हरी खाद, फसल उगाने से पहले खेतों में कुछ पौधे जैसे पटसन, मूंग अत्वा गौार आधी उगा देते हैं, और ततपश्चात उन पर हल चलाकर खेत की मिट्टी में मिला दिया जाता है, ये पौधे हरी खाद में परिवर्तित हो जाते हैं, जो मिट्टी को नाइट्रोजन तथा फॉस्फोरस से परिपून करने में सहायक होते हैं, अगला प्रकार है उर्वरक या फर्टिलाइजर, उर्वरक व्यवसा स्वस्थ पौधों की प्राप्ति होती है, अधिक उत्पादन के लिए उर्वरक का भी उपियोग होता है, परन्तु ये आर्थिक द्रिष्टी से महंगे पड़ते हैं, उर्वरक का उपियोग बड़े ध्यान से करना चाहिए, और उसके सदुपियोग के लिए उसकी खुरा चाहि के कारण पानी में बह जाते हैं, और पौधे उसका पूरा अवशोशन नहीं कर पाते, उर्वरक की ये अधिक मात्रा जल प्रदूशन का कारण होती है, उर्वरक का सतत प्रियोग मिट्टी की उर्वरता को घटाता है, क्योंकि कार्बनिक पदार्थ की पुनः पूर पादन कम समय में प्राप्थ हो सकता है, परन्तु ये अम्रिदा की उर्वरता को कुछ समय पश्चात हानी पहुचाने लगते हैं, जबकि खाद उपियोग के लाब दीर्दकालिक यानि लॉंग लास्टिक हैं, कार्बनिक खेती, खेती करने की वह पदती है, जिसमें रासा अधिकादिक कार्बनिक खाद, क्रिशी अफशिष्ट जैसे की पुआल तथा पशुधन के पुनर चकरण, जैविक कारक जैसे की नील हरित शैवाल यानि ब्ल्यू ग्रीन अल्गी के समवर्धन जैविक उर्वरक बनाने में उपियोग किये जाते हैं, नीम की पत्तियों त अश्रत खेती, अंतर फसली करण तथा फसल चक्र आवश्यक हैं, ये फसल तंत्र कीट, पीड़क तथा खर पत्वार को नियंत्रत करते हैं और पोशक तत्व भी प्रधान करते हैं, अब हम बात करेंगे सिचाई या इरिगेशन की, भारत में अधिकांश खेती वर्षा पर अधारित हैं, अर्थात अधिकांश शेत्रों में फसल की उपज समय पर मौनसून आने तरथा वर्धिकाल में उचित वर्षा होने पर निर्भर करती हैं, कम वर्षा होने पर फसल उत्पादन कम हो जाता है, फसल की वर्धिकाल में उचित समय पर सिचाई करने से फसल वर्षा की अनियमित्ता के कारण सूखा भी हो सकता है वर्षा पर आधारित क्रिशी को सूखे से बहुत हानी होती है विशेष्टा उन शेत्रों में जहां पर किसान फसल उत्पादन में सिचाई का उप्योग नहीं करते और केवल वर्षा पर ही निर्भर करते हैं हलकी मृदाओं में पानी को संचित रखने की शमता यानि वाटर होल्डिंग केपैसिटी कम होती है इसलिए जिन शेत्रों में हलकी मृदा होती है वहाँ पर सूखे के कारण फसलों की बहुत हानी होती है वैज्ञानिकों ने कुछ फसलों की ऐसे किसमें तयार कर ली है जो सूखे की स्थिती को सहन कर सकती है भारत में अनेक पानी के स्रोत हैं और विभिन प्रकार की जलवायू है इन परिस्थितियों में विभिन प्रकार के सिचाई की विधियां पानी के सुरोत की मुझूद्गी के आधार पर अपनाई जाती हैं इन सुरोतों के कुछ उधारण हैं कुए, नहरे, नदियां तथा तालाब हम बात करेंगे कुए यानि की वेल्स के बारे में कुए प्राया दो प्रकार के होते हैं, खुदे हुए कुए तथा नलकूप खुदे हुए कुए द्वारा भूमिगत जलस्तरों में स्थित पानी को एकत्रित किया जाता है नलकूप में पानी गहरे जलस्तरों से निकाला जाता है इन कुवों से सिचाई के लिए पानी को पंप द्वारा निकाला जाता है इसके बाद हम बात करेंगे नहरों के बारे में ये सिचाई का एक बहुत विस्तृत तथा व्यापक तंत्र है इन में पानी एक या अधिक जलाशयों अत्वा नदियों से आता है मुख्य नहर से शाखाएं निकलती हैं जो विभाजित होकर खेतों में सिचाई करती हैं अगला प्रकार है नदी जल उठाव प्रणाली यानि रिवर लिफ्ट सिस्टम जिन शेत्रों में जलाशयों में कम पानी मिलने के कारण नहरों का बहाव अनियमित अत्वा आपरियाप्त होता है वहाँ जल उठाव प्रणाली अधिक उप्योगी रहती है नदियों के किनारे सित्खेतों में सिचाई करने के लिए नदियों से सीधे ही पानी निकाला जा सकता है अगला स्रोथ है तालाब छोटे जलाशयों जो छोटे छेत्रों में बहते हुए पानी का संग्रह करते हैं तालाब का रूप ले लेते हैं कृष्वी में पानी की उपलब्धी बढ़ाने के लिए आधुनिक विधियां जैसे वर्षा के पानी का संग्रहन तथा जल विभाजन का उचित प्रबंधन द्वारा उप्योग किया जा सकता है इसके लिए छोटे बांध बनाने होते हैं जिससे की भूमी के नीचे जलस्तर बढ़ जाए ये छोटे बांध वर्षा के पानी को बहने से रूपते हैं तथा मृदा अपर्दन को भी कम करते हैं अगली बात जो हम करेंगे वो है फसल पैटर्न के बारे में अधिक लाप प्राप्त करने के लिए फसल उगाने की विभिन विधियों का उपयोग किया जा सकता है मिश्रित फसल में दो अथवा दो से अधिक फसलों को एक साथ एक ही खेत में उगाया जाता है जैसे कि हम गेहूं चना अत्वा गेहूं सर्सों अत्वा मुंगफली सूरी मुख्य को एक साथ उगा सकते हैं इससे हानी होने की संभावना कम हो जाती है क्योंकि फसल के नश्ट हो जाने यानि कि अगर कोई एक फसल नश्ट भी हो गई तो भी फसल की जो उत्पादन शमता है वो कम नहीं होती और एक एक फसल पाने की आश्रा बनी रहती है अंतरा फसली करण यानि की इंटर क्रॉपिंग में दो अत्वा दो से अधिक फसलों को एक साथ एक ही खेत में ऐसे पैटर्न पर उगाया जाता है कि कुछ पंक्तियों में एक प्रकार की फसल तथा उनके एकांतर यानि पैरलल में से दूसरी पंक्ती में दूसरी प्रकार की फसल को उगाया जाता है इसके उदारण हैं सोयाबीन, मक्का, बाजरा लोबिया, आदी फसल का चुनाव इस प्रकार करते हैं कि उनकी पोशक तत्वों की आवशकताएं भिन भिन हो जिससे पोशकों का अधिक्तम उप्योग हो सके इस विधी द्वारा पीड़क यानि पेस्ट वर रोगों को एक प्रकार की फसल के सभी पौदों में फैलने से रोका जा सकता है इस प्रकार दोनों फसलों से अच्छा उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है किसी खेत में क्रमवार पूर्वन नियोजित कारकरम के अनुसार विभिन फसलों को उगाने को हम फसल चक्र या क्रॉप रोटेशन कहते हैं परिपक्वन काल यानि मैचुरिटी पीरियट के आधार पर विभिन फसल समिश्रण के लिए फसल चक्र अपनाया जाता है एक कटाई के बाद कौन सी फसल उगानी चाहिए यह नमी तथा सिचाई की उपलवदता पर निर्भर करता है यदि फसल चक्र उचित धंग से अपनाया जाए तो एक वर्ष में दो अत्वा तीन फसलों से अच्छा उत्पादन किया जा सकता है अब जो अगला विशा है वो है फसल सुरक्षा प्रबंधन यानि क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट खेतों में फसल, खरपतवार, कीट, पीड़क यानि की इंसेक्ट पेस्ट तथा रोगों से प्रभावित होती है यदि समय रहते खरपतवार तथा पीड़कों को नियंतरित नहीं किया जाए तो फसलों को बहुत हानी हो सकती है खरपतवार क्रिशी योग्य भूमे में अनावश्यक पौधे होते हैं इसके एक्जाम्पल्स हैं गोखरू, गाजर घास यानि की पार्थेनियम वा मोथा ये खरपतवार भोजन, स्थान तथा प्रकाश के लिए जो फसले हैं उनके साथ स्परधा करते हैं यानि कॉम्पेटीशन करते हैं खरपतवार पोशक तत्व भी लेते हैं जिससे फसलों की वृध्धी कम हो जाती है इसलिए अधिक पैदावार के लिए प्रारंबिक अवस्था में ही खरपतवार को खेतों में से निकाल देना चाहिए आमतोर से कीट पीड़क यानि इंसेक पेस्ट तीन प्रकार से पौधों पर आकरमण करते हैं यह मूल, यानि जड, तना यानि की स्टैम तथा पत्ति ओं को काड़ देते हैं यह पौधों के विभिन भागों से कोशिकी रस को चूस लेते हैं तथा यह तनी तथा फलों में चिद्र कर देते हैं इस प्रकार ये फसल को खराब कर देते हैं और फसल उत्पादन कम हो जाता है पौधों में रोग बैक्टीरिया, कवक यानी फंगस तथा वाइरस जैसे रोग कारकों द्वारा होता है ये मिट्टी, पानी तथा हवा में उपस्तित रहते हैं और इन मादिमों द्वारा ही पौधों में फैल जाते हैं खर पत्वार, कीट तथा रोगों पर नियंतरन कई विधियों द्वारा किया जा सकता है इन में से सरवाधिक प्रचलित विधी पीड़क नाशी रसायन यानी केमिकल पैस्टिसाइड्स का उपयोग करना है इसके अंतरगत शाक नाशी, कीट नाशी तथा कवक नाशी आते हैं इन रसायनों को फसल के पौधों पर छिड़कते हैं अत्वा बीज और मिट्टी के उपचार के लिए उपयोग करते हैं लेकिन इनके अधिकादिक उपयोग से बहुत सी समस्याएं उत्पन हो जाती हैं जैसे कि ये कई पौधों तथा जानवरों के लिए विशैले हो सकते हैं और पर्यावरन प्रदूशन के कारण बन जाते हैं यांत्रिक विधी द्वारा खर्पत्वार को हटाना भी एक विधी है निरोधक विधियां जैसे समय पर फसल उगाना, उचित क्यारियां तयार करना, अंतरा फसली करण तथा फसल चक्र खर्पत्वार को नियंत्रत करने में सहायक होती हैं पीड़कों पर नियंत्रन पाने के लिए प्रतिरोधक शमता वाली किस्मों का उपयोग तथा ग्रिश्मकाल में हल से जुताई कुछ निरोधक विधियां हैं इस विधि में खर्पत्वार तथा पीड़कों को नश्ट करने के लिए गर्मी के मौसम में गहराई तक हल चलाया जाता है साथियों अब हम एक क्रिया कलाब करेंगे जुलाई अथव अगस्त के महीने में खर्पत्वार से ग्रासित किसी खेत का अब्जवेशन कीजिए खेत में इस्थित खर्पत्वार तथा कीट पीड़कों की एक लिस्ट बनाई है अब हम बात करेंगे अनाच के भंडारन यानि की storage of grains के बारे में क्रिषी उत्पात के भंडारन में बहुत हानी हो सकती है इस हानी के जैविक कारक, कीट, कृंतक यानि चुहे, कवक, चिंचडी तथा जिवानु है तता इस हानी के अजयविक कारण भंडारण के स्थान पर उप्युक्त नमी वताप का अभाव है ये कारक उतपात की गुडवत्ता को खराब कर देते हैं, वजन कम कर देते हैं तता अंकुरन करने की शमता कम कर देते हैं, उतपात को बदरंग कर देते हैं ये सब लक्षन बाजार में उत्पात की कीमत को कम कर देते हैं इन कारकों पर नियंतरण पानी के लिए उचित उपचार और भंडारण का प्रबंधन होना चाहिए निरोधक तथा नियंतरण विधियों का उपियोग भंडारण करने से पहले किया जाता है भंडारण से पहले उत्पात की नियंत्रित सफाई अच्छी तरह सुखाना पहले सोरे के प्रकाश में और फिर छाया में तथा धुए का उपियोग करना जिसे की पीड़क मर जाएं सम्मिलित है अब हम एक और क्रिया कलाब करेंगे अनाज दाल तथा तिलहन के बीजों को एक अत्रित कीजिए तथा उनके उगाने तथा कटाई की रित्मों के बारे में बात कीजिए तो साथियों हमने आज जिन विशयों पर चर्चा की एक बार उनका पुनराव लोकन करते हैं फसल के लिए कुल 16 पोशक आवश्यक हैं हवा से कारबन तथा ऑक्सीजन पानी से हाईडरोजन तथा ऑक्सीजन एवब मिट्टी से 6-13 पोशक प्राप्थ होते हैं इन तेरा पोशकों में से 6 पोशकों की मातरा अधिक चाहिए इसलिए इनने हम विशत पोशक कहते हैं शेश साथ पोशक कम मात्रा में चाहिए जिने हम सुक्ष्म पोशक कहते हैं। फसल के लिए पोशकों के मुख्य स्रोत, खाद तथा उर्वरक हैं। कारबनिक कृशी प्रणालियों में उर्वरकों, पीड़क नाशकों तथा शाक नाशकों का निम्नितम या बिलकुल प्रयोग नहीं किया जाता है। इन प्रणालियों में स्वस्त फसल तंत्र के साथ कार्बनिक खादों, पुनर चक्रित अप्षिष्टों तथा जैव कारकों का अधिक्तम उपियोग होता है एक विशेश फार्म में फसल उत्पादन तथा पशुपादन आदी में बढ़ावा देने वाली खेती को मिश्रित खेती तंत्र कहते हैं मिश्रित फसल में दो अत्वा दो से अधिक फसलों को एक ही खेत में एक साथ उगाया जाता है दो अत्वा दो से अधिक फसलों को निश्यत कतार पैटर्न में उगाने को अंतरा फसली करण कहते हैं एक ही खेत में विभिन फसलों को पूर्व नियोजित अनुकरम में उगाएं तो इसे हम फसल चक्र कहते हैं उच उत्पादन, अच्छी गुडवत्ता, जैविक व अजैविक कारकों के प्रतिरोधक्ता, अल्प परिपक्वन काल तथा बदलती परिस्थितियों के लिए अनुकूल तथा एक्षिक सश्चे विज्ञान गुड़ के लिए नसल सुधार की आवशक्ता है इसके साथ ही मैं आज के इस विशेक को यहीं पर समापन करूंगी आपके साथ फिर मुलाकात होगी धन्यवाल